हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel topper tricks academy में। तो हम लोग आज पढ़ेंगे class eighth MP board Hindi का एट्थ लेसन पाठ आठ है, जिसका आपका टाइटल शीर्षक क्या है देखिए, गणितज्ञ ज्योतिषी आर्यभट्ट। आप अपनी बुक खोल के रख लीजिए आपके सामने, उसके बाद वीडियो को देखेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो इस वीडियो में हम आपको टोटल क्वेश्चन आंसर करवाएंगे जो भी इस पार्ट के दिए हुए हैं। तो ये वीडियो आपके लिए बहुत अच्छा होगा, तो आप लोग इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखें और अपने सभी दोस्तों के पास शेयर करना, इस वीडियो को उनके पास ज़रूर भेजिए ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों के पास, ताकि वो भी फ्री वीडियो क्लास का फ़ायदा उठा सकें। और यदि आपको हिंदी माध्यम के सभी वीडियो फ्री में चाहिए तो आप लोग चैनल को जल्दी सब्सक्राइब कर लीजिए। सब्सक्राइब करने से क्या होगा, जब मैं कोई वीडियो बनाऊंगा तो आपके पास तक उसकी सूचना, उसका नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। तो बच्चों थोड़ा सा पढ़ लेते हैं इस पाठ के बारे में क्या दिया हुआ है। प्रस्तुत पाठ में प्राचीन भारत के महान गणितज्ञ तथा ज्योतिषी आर्यभट्ट का परिचय दिया गया है। आर्यभट्ट ने कॉपरनिकस कॉपरनिकस से बहुत पहले ही स्पष्ट शब्दों में कहा था कि पृथ्वी स्थिर नहीं है, वह अपनी धुरी पर चक्कर लगाती है। आकाश का आकाश का तारामंडल स्थिर है। आज से करीब 1500 वर्ष पहले पटना शहर को पाटलिपुत्र नाम से जाना जाता था। यह नगर शिक्षा का केंद्र रहा है। नालंदा विश्वविद्यालय जो कि बहुत ही भारत की पुरानी और बहुत ही फेमस विश्वविद्यालय है, जो कि पटना के समीप स्थित है। तो इस पाठ में आपके ज्योतिषी आर्यभट्ट से संबंधित उनके जीवन में जो भी घटनाएं हुई थी संपूर्ण जानकारियाँ दी गई हैं। आप लोग इस पाठ को ध्यान से पढ़िए और समझिए। हम लोग अब चलते हैं आगे और देखते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। तो अभ्यास का पहला प्रश्न है आपके सामने, क्या देख रहे हैं, निम्नलिखित शब्दों के अर्थ शब्दकोश से खोज कर लिखिए। तो आपका पहला शब्द क्या है, कीर्ति। कीर्ति का अर्थ होता है यश या प्रसिद्धि। दूसरा है वेधशाला। वेधशाला का अर्थ होता है प्रयोगशाला, जहाँ वैज्ञानिक लोग किसी चीज़ का प्रयोग करते हैं। ठीक। संगम का अर्थ होता है नदियों के परस्पर मिलने का स्थान, जहाँ दो तीन नदियाँ मिलती हैं आपस में तो वो मिलन बिंदु को क्या बोलते हैं, संगम बोलते हैं। अगला है धारणा। धारणा का अर्थ होता है मत या विचार। ठीक। प्रलय। प्रलय का अर्थ होता है कयामत या विनाश होना, तो उसको क्या बोला जाता है, प्रलय बोला जाता है। आस्था का अर्थ होता है विश्वास। प्रख्यात का अर्थ होता है प्रसिद्धि। हे का अर्थ होता है घृणा के योग्य। अपराह्न का अर्थ होता है दोपहर का समय। पद्धति का अर्थ होता है तरीका या प्रणाली। वर्तुलाकार का अर्थ होता है गोलाकार। सूत्रबद्ध का अर्थ होता है धागे में पिरोया हुआ। और शंकु का अर्थ होता है ऊंची चोटी नुमा आकृति जो होती है उसको शंकु बोलते हैं। आपने गणित अर्थात मैथमेटिक्स में भी पढ़ा होगा शंकु के बारे में। और आसन्न का अर्थ होता है निकट या आसपास। तो आपके सामने ये रहा आपका अभ्यास का फर्स्ट क्वेश्चन, जिसमें अर्थ लिखने थे इन शब्दों के जो दिए हुए, तो वीडियो को रोककर आप लोग आसानी से लिख लीजिए, उसके बाद वीडियो आगे बढ़ाकर देख सकते हैं। और आप इस वीडियो को कई बार देख सकते हैं क्योंकि ये यूट्यूब में सेव रहेगा। अब।
अब बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न की ओर। दूसरा प्रश्न क्या बोल रहा है आपका, देखिए निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में लिखिए। छोटा उत्तर लिखना है, अच्छा और छोटा होना चाहिए। तो का नंबर इसका प्रश्न देखिए क्या बोल रहा है, पटना शहर का पुराना नाम क्या था? तो पटना शहर का उत्तर लिखेंगे आप लोग इसका कि पटना शहर का पुराना नाम पाटलिपुत्र है। दूसरा प्रश्न देखिए क्या है, दूसरा प्रश्न बोल रहा है खा नंबर, पटना के पास कौन सा प्रख्यात अर्थात विश्वविख्यात विश्वविद्यालय है? तो इसका आपका उत्तर क्या होगा कि पटना के पास प्रख्यात नालंदा विश्वविद्यालय स्थित है। ग नंबर प्रश्न देखते हैं क्या बोल रहा है, पटना के पास किन किन नदियों का संगम था? अर्थात जब तीन नदियाँ, जब दो या तीन नदियाँ आके मिलती हैं तो उनको क्या बोला जाता है? जैसे इस स्थान पे आके मिली तीनों नदियाँ तो उसको इस स्थान को क्या बोलेंगे, इस स्थान को हम लोग बोलेंगे संगम। तो देखिए क्या होगा इसका आंसर, पटना के पास गंगा, सोन और गंडक नदियों का संगम हुआ है। चौथा नंबर क्या बोल रहा है, घ नंबर, वेधशाला किसे कहते हैं? तो ये आपके अर्थ में भी था कि वेधशाला क्या होती है, तो उसका अर्थ क्या था, प्रयोगशाला को वेधशाला बोलते हैं। तो इसका उत्तर होगा वह स्थान जहाँ वैज्ञानिकों के प्रयोग से संबंधित सामग्री रहती है उसे वेधशाला कहा जाता है, जहाँ वैज्ञानिक प्रयोग करते हैं। अब बढ़ते हैं अब पाँचवें नंबर की ओर। पांचवा प्रश्न है अंगा नंबर, भट्ट शब्द का क्या आशय है? तो भट्ट शब्द का आशय क्या होता है, लिखेंगे आप लोग उत्तर में, भट्ट शब्द का आशय योद्धा से है। छठवां प्रश्न है देखिए आपके सामने कि आर्यभट्टी पुस्तक में कौन कौन से चार भाग हैं। आर्यभट्ट की जो पुस्तक है आर्यभट्टी, उसमें कौन कौन से चार भाग हैं? तो पहला भाग उत्तर में लिखेंगे, पहला भाग कौन सा है कि दस गीतिका पहला है, गणित दूसरा है, कला सॉरी काल क्रिया तीसरा है, और फोर्थ नंबर चौथा भाग कौन कौन सा है, चौथा है गोल। दूसरे प्रश्न का लास्ट क्या बोल रहा है आपका, ये जो सातवां नंबर क्वेश्चन है कि आर्यभट्टी की ताड़पत्र पोथियों की खोज किस विद्वान ने की थी? तो इसका आप लोग उत्तर लिखेंगे कि उत्तर में लिखेंगे कि महाराष्ट्र के विद्वान डॉक्टर भाऊदाजी ने आर्यभट्टी की ताड़पत्र पोथियों की खोज की थी। तो ये आपके टोटल जो सेवन प्रश्न थे इसको आंसर हम बता दिए हैं। अब बढ़ते हैं आगे तीसरे नंबर प्रश्न की ओर। तो देखिए प्यारे बच्चों, तीसरा प्रश्न क्या बोल रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर विस्तार से लिखिए। तो ये जो आपके पांच क्वेश्चन दिए हुए हैं, का, खा, गा, घा और अंगा नंबर, पांच क्वेश्चन बड़े प्रश्न हैं, इस इनका उत्तर जो है विस्तार से लिखना है। तो इनका उत्तर आपको व्हाट्सअप ग्रुप आप ज्वाइन कीजिए, वहाँ आपको मिलेगा, क्योंकि ये थोड़ा सा लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है, क्योंकि हम आपको अगर जो बताएंगे तो वीडियो ज़्यादा बड़ा हो जाएगा। तो आपको व्हाट्सअप नंबर हम दे रहे हैं, नीचे वीडियो में भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन भी मिल जाएगा, और ये आप लोग लिख लीजिए, व्हाट्सअप नंबर आपको दिखाई दे रहा है।
तो आप लोग ग्रुप को ज्वाइन कर लीजिए, व्हाट्सअप नंबर सेव करके अपना नाम और ज़िले का नाम, क्लास बता दीजिए और बता दीजिए कि इसको, इसकी फ़ोटो या पीडीएफ हमको चाहिए तो आपको उपलब्ध हो जाएगी। ठीक, अब बढ़ते हैं हम लोग आगे, देखते हैं अगला प्रश्न क्या दिया हुआ है। अगला प्रश्न क्या है देखिए आपका तीसरा नंबर क्वेश्चन, तीसरा क्यों ये आपका फोर्थ नंबर क्वेश्चन है। रिक्त स्थानों की पूर्ति वाक्य के सामने कोष्टक में दिए गए शब्दों से छांट कर कीजिए। तो आपका पहला नंबर क्या है, का नंबर खाली स्थान देखिए, पृथ्वी अपनी धुरी पर डैश डैश से डैश डैश की ओर घूमती है। ऑप्शन में क्या दिया है, पूर्व, उत्तर, दक्षिण और पश्चिम। चार ऑप्शन दिए, इसमें से दो रिक्त स्थान दिए हुए हैं, उनमें आपको भरना है। तो का नंबर में क्या भरेंगे आप लोग, देखिए पूर्व, पश्चिम से पूर्व की ओर। फर्स्ट नंबर में भरेंगे पश्चिम से पूर्व की ओर घूमती है। ठीक, ख नंबर देखिए, ग्रहणों की वैज्ञानिक व्याख्या करने वाले तरुण पंडित का नाम क्या था, डैश डैश था। तो डैश डैश के स्थान पे आपको क्या भरना है, आपके पास तीन ऑप्शन कोष्टक में दिए हुए हैं, चरक, आर्यभट्ट और सुश्रुत। सुश्रुत दिया हुआ है, तो आपका आंसर क्या सही होगा कि आर्यभट्ट। इसके खाली स्थान भरेंगे ख नंबर के आर्यभट्ट। ठीक, अब ग नंबर की ओर बढ़ते हैं कि आर्यभट्ट की पुस्तक का नाम डैश डैश था। तो ऑप्शन में दिया हुआ है ज्योतिष शास्त्र, गणित शास्त्र, आर्यभट्टी। तो लिखेंगे आर्यभट्ट की पुस्तक का नाम आर्यभट्टी था। तो आप लोग इसको आसानी से रोक के अपने नोट्स में लिख लीजिए, फिर आगे बढ़ के वीडियो को चला के आसानी से देख सकते हैं। तो आपका जो ये पार्ट था यहीं तक था, इसके हम सारे क्वेश्चन करवा दिए हैं। और जो आपको ये है आगे भाषा अध्ययन, इसमें जो भी आपके व्याकरण संबंधी तथ्य दिए हुए हैं हिंदी के, तो हम आपको अलग से वीडियो बना के बेहतरीन ढंग से करवाएंगे। तो आप लोग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और वीडियोस को अपने सभी दोस्तों के पास भेज दीजिए ताकि वो भी फ्री वीडियो क्लास का फ़ायदा उठा सके। इन वीडियो के लिए आपको कोई भी पैसा नहीं देना होगा, केवल आप इतना कीजिए कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए फ्री में और फ्री में ही शेयर कर दीजिए, उसका भी कोई पैसा नहीं लगता है। ठीक, और इस चैनल में आपको नाइन्थ क्लास में प्रवेश के लिए जो नवोदय विद्यालय एग्ज़ाम जो होता है प्रवेश परीक्षा, उसकी जो तैयारी करवाई जाएगी इसमें हिंदी माध्यम में टोटल विषय की, तो आप लोग जल्दी से जल्दी चैनल को सब्सक्राइब करिए और ग्रुप में जुड़ जाइए, व्हाट्सएप ग्रुप में। ठीक, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।